आप सबका स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम Hindu adoptions and maintenance act 1956 के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ये एक्ट दो पार्ट में डिवाइडेड है। एक पार्ट बात करता है एडॉप्शंस की और दूसरा बात करता है मेंटेनेंस की। तो सबसे पहले हम करेंगे बात एडॉप्शन की और उसके बाद मेंटेनेंस की। एडॉप्शंस में सेक्शन 6 से लेकर के 17 तक है और मेंटेनेंस में सेक्शन 18 से लेकर के 28 तक है। तो इसमें चार चैप्टर है। फर्स्ट चैप्टर इंट्रोडक्टरी है, सेकंड चैप्टर एडॉप्शन के संबंध में है और थर्ड चैप्टर मेंटेनेंस के संबंध में है। फोर्थ चैप्टर में उसके रिपील्स एंड सेविंग्स है। तो अब चलिए बात करते हैं एडॉप्शन की। ये Hindu adoption and maintenance act सभी हिंदुओं पर लागू है और जैसे मैंने पहले अपने जो हिंदू मैरिज एक्ट था उस लेक्चर में बताया था कि हिंदू कौन है, खूब डिटेल्स में उसे बताया हुआ है। आप उस लेक्चर को सुनिएगा तो you will have the full knowledge about the Hindus. Adoption जो कॉन्सेप्ट है वो हिंदुओं में बहुत पुराना कॉन्सेप्ट है और ये कॉन्सेप्ट जो है इतना पुराना कॉन्सेप्ट है कि मनु स्मृति में भी इसके बारे में कहा गया है कि taking someone else son and raising him as one's own, यानी किसी दूसरे का बच्चा लेना और उसको अपना समझ करके उसको पालन पोषण करना एडॉप्शन कहा है, यानी दत्तक पुत्र कहा है। और ये जो हमारा Hindu Adoption Act है इसमें इसको बहुत वाइड डेफिनेशंस दी गई है और एक बहुत ही अच्छा से एक प्रोसीजर बताया गया है और उस प्रोसीजर के अनुसार ही जो दत्तक है अगर लिया गया है तो वो वैलिड होगा और नहीं उस तरह से प्रोसीजर फॉलो किया गया है तो वो इनवैलिड होगा। सेक्शन 5 संबंध में बात कहता है कि जितने भी एडॉप्शन होंगे इस एक्ट के पारित करने के बाद, यानी 1956 के बाद, वो इस एक्ट के अनुसार होंगे तो वैलिड होंगे और इस एक्ट के अनुसार नहीं होंगे तो इनवैलिड होंगे। और जो भी एक्ट सॉरी जो भी कार्य इससे संबंधित एडॉप्शन के दत्तक के संबंध में जो पेरेंट्स करने वाले हैं उनको निश्चित रूप से उसी तरह से करना होगा जैसे कि इस एक्ट में बताया गया है। तो सेक्शन 6 बात करता है कि वैलिड एडॉप्शंस के लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी होती है। वैलिड एडॉप्शंस में देखो कुछ जनरल बातें हैं। एक पेरेंट्स या देने वाले, कौन एडॉप्शन में दे सकते हैं, कौन एडॉप्शन में ले सकते हैं, किसका एडॉप्शन हो सकता है। तो ये जो कैपेबिलिटीज है, कैपेसिटीज है, जो राइट्स हैं लेने वाले के, देने वाले के और बच्चे की कैपेबिलिटी, इन तीनों के संबंध में हम बात करने वाले हैं और यही हमारे एक वैलिड कंडीशंस के रूप में आती है। तो सेक्शन सिक्स बताता है कि लेने वाला जो है उसकी कैपेसिटी क्या है, राइट्स क्या है और देने वाले की क्या कैपेसिटी है, और जितने भी आगे प्रोविजंस इसमें दिए हुए हैं उसके अनुसार ही अगर एडॉप्शन हुआ है तो वैलिड है, अदरवाइज नो। सेक्शन सेवन और एट बात करता है कि कौन वैलिड एडॉप्शन कर सकता है, ले सकता है बच्चे को, और नाइन बताता है कि कौन दे सकता है। टेंथ में बच्चे के संबंध में है कि उसकी जो कैपेबिलिटी है किसको दिया जा सकता है। अलेवेंथ कुछ जनरल कंडीशंस है उसके बारे में बात करता है, और ट्वेल्थ उसके इफेक्ट्स बताता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेक्शन सेवन में कि एडॉप्शन कौन ले सकता है। देखिए, कोई भी मेल या कोई भी फीमेल एडॉप्शन में ले सकते हैं बच्चे को। तो जब हम मेल की बात करते हैं तो मेल का दो स्टेटस हो सकते हैं, एक तो वो सिंगल हो सकता है या फिर मैरिड हो सकता है। जब हम सिंगल की जब बात कहते हैं तो सिंगल तो इसका मतलब वो अनमैरिड है या फिर डिवोर्सी है, दो सिचुएशन हुई, या उसकी पत्नी नहीं है, एक सिचुएशन ये है। तो मेल की जब बात करते हैं तो दो कंडीशंस तो सभी के लिए लागू है। पहले तो वो मेजर होने चाहिए, यानी एक जो अट्ठारह साल है हमारे मेजोरिटी की जो एज है उसके होने चाहिए, उससे ऊपर होने चाहिए। दूसरा साउंड माइंड के होना चाहिए, यानी बच्चा कभी भी एडॉप्शन नहीं ले सकता। इसी तरह से अगर कोई व्यक्ति पागल है और इडियट है, ल्यूनेटिक है, तो वो कभी भी एडॉप्शन नहीं ले सकता। तो दोनों कंडीशंस सभी मेल के लिए सभी फीमेल के लिए लागू होती है। अब बात आती है कि जो बहुत इंपॉर्टेंट है कंसेंट की। अगर मेल लेता है तो अगर वो सिंगल ही है तो किसी की कंसेंट की जरूरत नहीं। वो अगर मैरिड है तो उसको कंसेंट लेनी होगी अपनी पत्नी, अपनी वाइफ की। अगर वो वाइफ की कंसेंट नहीं लेता है तो वो वैलिड एडॉप्शन नहीं होगा। कैसी कंसेंट होनी चाहिए? वो प्रभावी होनी चाहिए, वो ऐसी नहीं कि एडॉप्शन हो रहा है, दत्तक का जो एक प्रोसीजर है या दत्तक होम चल रहा है, पत्नी वहाँ खड़ी है या उसको सिर्फ देख रही है और वो उसमें अपना एक एक्टिव पॉजिटिव रोल नहीं दे रही है, सिंपल खड़ी है, तो उसको हम ये नहीं मान सकते कि उसकी वैलिड कंसेंट है। तो उसकी ओर तो ओर से कोई ना कोई एक पॉजिटिव वर्क, पॉजिटिव कार्य होना चाहिए, तो तभी हम वैलिड कंसेंट मानते हैं। तीन सिचुएशंस बताई हैं जहां कंसेंट की जरूरत नहीं है। एक तो ये है कि अगर वो लेडी जो है, वाइफ जो है उसकी, उसने दुनिया को छोड़ दिया, रिनाउंस कर दिया है अपने आप को, किसी दूसरे ऑर्डर में चली गई है कंप्लीटली, या फिर वो प्रूव्ड जो है अनसाउंड माइंड की हो गई है, या फिर तीसरी सिचुएशन है कि वो सीज टू बी हिंदू, कि वो अब हिंदू नहीं रही। इन तीन सिचुएशंस में उसको ज़रूरत नहीं है, यानी मेल को, यानी उसके पति को ज़रूरत नहीं है उसके कंसेंट की। तो ये हमारा सेक्शन सेवन कहता है। एक चीज़ और इसमें कि अगर उसके एक से अधिक वाइफ है तो सबकी कंसेंट ज़रूरी है। आप ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भाई अब तो एक से अधिक वाइफ होती नहीं है, ये बात सही है। अगर 1955 से पहले उसकी शादी हुई है तो हो सकता है कि दो तीन पत्नियां हो, क्योंकि उस समय तो बायोगैमी जो है या पोलेंड्री या पॉलीगैमी इस तरह का अपराध नहीं था, अब अपराध है। तो उस सिचुएशंस में सभी वाइफ्स की कंसेंट जरूरी है। अब सेक्शन एट कहता है अबाउट द फीमेल कि अगर एडॉप्शन किसी फीमेल के द्वारा लिया जा रहा है तो उसमें क्या सिचुएशंस बनती है। फीमेल सिंगल हो सकती है या वो मैरिड हो सकती है, उसका स्टेटस अलग अलग है। अगर वो सिंगल है तो वही दो कंडीशन जरूरी है कि वो साउंड माइंड की होनी चाहिए और मेजर होनी चाहिए। क्योंकि वो सिंगल है तो उसे किसी कंसेंट की जरूरत नहीं है। हाँ, अगर वो सिंगल है तो एक सिचुएशन ये हो, हो सकती है कि वो डिवोर्सी हो, तो भी जो है ना उसको ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर वो मैरिड है और वो एडॉप्शन ले रही है, पहली बात तो उसके पति के होते हुए उसको राइट नहीं है, पहला पति लेगा। और पति कब नहीं लेगा, कब पत्नी लेगी, उसके लिए वही तीन कंडीशंस हैं। या तो हस्बैंड जो है वो डेड हो गया हो, या फिर उसने जो है वर्ल्ड को रिनाउंस कर दिया हो, या वो हिंदू नहीं रहा हो। इन तीन कंडीशंस में पत्नी कोई भी बच्चे को एडॉप्शन में ले सकती है। अब जब एडॉप्शंस की बात आती है तो एडॉप्शन मेल का भी हो सकता है और फीमेल का भी हो सकता है, यानी डॉटर को भी ले सकते हैं, सन को भी ले सकते हैं। तो दोनों के लिए सेम कंडीशंस है, उसमें कोई फर्क नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि कौन एडॉप्शन दे सकता है। कौन एडॉप्शन दे सकता है? तीन व्यक्ति एडॉप्शन दे सकते हैं। पहला फादर, दूसरा wife, mother, third guardian. Father कब देगा? सेक्शन नाइन कहता है कि अकेला फादर देगा एडॉप्शन, लेकिन with the consent of the wife ही देगा। बिना वाइफ के कंसेंट, बिना वाइफ की कंसेंट के कोई भी एडॉप्शन वैलिड नहीं है। ओके, हाँ, ऐसी सिचुएशन में जबकि उसकी वाइफ संसार को रिनाउंस कर देती है, एक हर्मिट बन जाती है, या फिर वो सीज टू बी हिंदू, वो अब हिंदू नहीं रहती है, या फिर वो किसी कोर्ट ने उसको अनसाउंडनेस माइंड साबित कर दिया है, तो इन तीन सिचुएशंस में उसको उसकी कंसेंट की ज़रूरत नहीं है। अब बात आती है कि पत्नी कब दे सकती है। पति के होते हुए तो पत्नी नहीं दे सकती। यही अगर कंडीशंस, अगर पति ने, पति डेथ, पति की डेथ हो गई है, पहली कंडीशन, दूसरा वो अनसाउंडनेस ऑफ माइंड का है, तीसरा है कि उसने रिनाउंस कर दिया वर्ल्ड को या कन्वर्ट टू अदर रिलीजन, इन कंडीशंस को छोड़ करके पत्नी नहीं दे सकती। ये कंडीशंस है तो पत्नी दे सकती है। तो ये फादर और मदर की बात आई। अब नेक्स्ट बात आती है कि जो गार्डियन है वो कब दे सकता है। या तो फादर जो है और मदर दोनों की डेथ हो गई है, या वो जो है वर्ल्ड को रिनाउंस कर देते हैं या बच्चे को छोड़ देते हैं या अनसाउंडनेस ऑफ माइंड के होते हैं, इन सिचुएशन में गार्डियन दे सकता है। कई बार जो है बच्चे की केयर के लिए पेरेंट्स किसी गार्डियन को भी दे देते हैं, उसमें भी वो सिचुएशंस आती है। और जहाँ बायोलॉजिकल फादर और मदर नहीं है, बच्चा अबंडेंट है, वहाँ पर भी गार्डियन बच्चे को दे सकता है। वो दे भी सकता है, खुद ले भी सकता है। ये दोनों ही सिचुएशंस आती है। तो ऐसी सूरत में जहाँ गार्डियन के द्वारा बच्चे को एडॉप्शन देना होता है, वो खुद नहीं दे सकता, उसको कोर्ट की परमिशन लेनी होगी। और जब कोर्ट इस संबंध में परमिशन देता है तो बच्चे का वेलफेयर देखेगा और ये देखेगा कि कोई पेमेंट तो नहीं हुआ है, उसकी क्या सिचुएशंस हैं, क्या सर्कमस्टांसेस है, उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कोर्ट परमिट करता है। तो ये हमारी बात ये कंप्लीट हुई कि कौन व्यक्ति एडॉप्शन में बच्चे को दे सकता है। अब बात करते हैं कि जो बच्चा दिया जा रहा है उसकी क्या कैपेबिलिटीज है देने के लिए। पहली तो बात तो यह है कि जो बच्चा दिया जा रहा है वो हिंदू होना चाहिए। अगर बच्चा हिंदू नहीं है तो उस बच्चे को नहीं दिया जा सकता। यानी ये Hindu Adoption Act है और इसमें हिंदू बच्चे को ही दिया जा सकता है। सेकंड बात आती है कि जो बच्चा दिया जा रहा है वो पंद्रह साल से कम होना चाहिए। तीसरा है कि जो बच्चा दिया जा रहा है वो अनमैरिड होना चाहिए और वो बच्चा ऑलरेडी एडॉप्टेड नहीं होना चाहिए। तो इस चार कंडीशन से, हाँ, जो पंद्रह साल से कम उम्र की बात है या मैरिज की बात है, अगर किसी कम्युनिटी में इस तरह की परंपराएँ हैं कि पंद्रह साल से बड़े भी बच्चे दिए जाते हैं एडॉप्शंस में, तो वो भी दिए जा सकते हैं। या जहाँ जो है ना शादीशुदा भी बच्चे दिए जा सकते हैं तो वो भी दिए जा सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये जनरल रूल नहीं है। तो जनरल रूल यही है कि बच्चा हिंदू होना चाहिए, पहले से एडॉप्टेड नहीं होना चाहिए और वो पंद्रह साल से कम उम्र का होना चाहिए और मैरिड नहीं होना चाहिए।
तो ये हमारी सेक्शन 10 कहता है कि किस बच्चे को एडॉप्शन में दिया जा सकता है। अब आगे बात करते हैं कि कुछ जनरल कंडीशंस दी हुई है एडॉप्शंस के संबंध में, वो सेक्शन 11 में दिए हैं जो आपके स्क्रीन के सामने। अगर कोई मेल हिंदू एडॉप्शन चाहता है तो उसके लिए पहली कंडीशन, कंडीशन ये है कि उसका बेटा नहीं होना चाहिए कोई, उसके बेटे का बेटा नहीं होना चाहिए, और उसके बेटे का बेटा का बेटा भी नहीं होना चाहिए। यानी खुद का बेटा, उसका पोता और परपोता, ये नहीं होना चाहिए। ये उसके लिए कंडीशन है। अगर वो डॉटर चाहता है तो उसकी खुद की डॉटर नहीं होनी चाहिए या सन की डॉटर नहीं होनी चाहिए। ये दो कंडीशंस उसमें लागू होती है। तो ये जो कंडीशंस हैं ये लेजिटिमेट, इलेजिटिमेट चाइल्ड पे सब पे लागू होती है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ लेजिटिमेट के ऊपर। तो ये सिमिलर कंडीशंस इसमें लागू हुई। और अगर कोई फीमेल एडॉप्शन में चाहती है तो उसके लिए भी सेम कंडीशंस है कि उसका अपना बेटा नहीं होना चाहिए, बेटे का बेटा नहीं होना चाहिए, और उसके बेटे का बेटा का बेटा भी नहीं होना चाहिए। तो ये कंडीशंस वहाँ पर भी लागू हो रहे हैं। तो इन कंडीशंस के बाद और कुछ कंडीशंस हैं, उन पे हम बात करते हैं कि ये जो एडॉप्शंस हैं उसमें जैसे मेल हिंदू एक डॉटर चाहता है, एक फीमेल का एडॉप्शन चाहता है, तो उनके बीच में 21 इयर्स का गैप होना चाहिए। इसी तरह से अगर फीमेल सन को एडॉप्ट करना चाहती है, मेल को एडॉप्ट करना चाहती है, तो उसमें भी 21 इयर्स का गैप होना चाहिए। अगर ये गैप नहीं है तो ये माना जाएगा कि ये वैलिड एडॉप्शन नहीं है। तो ये बहुत, अ, मतलब नेसेसरी कंडीशंस है, इन नेसेसरी कंडीशंस को फुलफिल करना होगा जब एक वैलिड एडॉप्शन होगा। तो ये जनरल ग्राउंड्स है। और इसके अलावा बच्चे का जिसको भी लिया गया है वो जिस परिवार से लिया जा रहा है और एडॉप्टिव फैमिली में आ रहा है तो वास्तव में वहाँ से बच्चा उधर आना चाहिए, एक्चुअल जो है देना और लेना होना चाहिए। इसमें एक और इम्पोर्टेंट बात होती है कि कई बार एक रस्में होती है, कई बार नहीं होती। अगर किसी वजह से कोई रस्म नहीं हुई है, जिसको दत्तक होम बोलते हैं, तो इस सिर्फ इस आधार पर कि कोई रस्म नहीं हुई, दत्तक होम की रस्म नहीं हुई है, तो कोई भी एडॉप्शन इनवैलिड नहीं हो सकता। तो ये बात हुई कि जो जनरल कंडीशंस है ये फुलफिल होनी चाहिए, और अगर जनरल कंडीशन फुलफिल नहीं तो वैलिड उसका इफेक्ट नहीं होगा। अब बात करते हैं कि बच्चे का लेने का तो एक प्रोसीजर हो गया कि जो लेने वाला है उसकी कॉम्पिटेंसी क्या है, कैपेबिलिटी क्या है, जो देने वाला है उसकी क्या है, कौन दे सकता है, कौन ले सकता है। आगे बात करते हैं कि बच्चा जब वास्तव में आ गया तो उसका क्या इफेक्ट आता है। दो तरह से इफेक्ट आएगा, एक रिलेशनशिप के ऊपर इफेक्ट आएगा और एक इफेक्ट आएगा उसके प्रॉपर्टीज के संबंध में। तो जो रिलेशनशिप के ऊपर इफेक्ट आएगा वो किस तरह से आएगा, इसको थोड़ा सा हम समझते हैं। जो बच्चा लिया गया है, जो जिससे लिया गया है वो उसका फादर है, रियल फादर है, बायोलॉजिकल फादर है, लेकिन अब उसके सारे टाई वहाँ से ख़त्म हो जाने हैं। जिसने लिया है, मेल लिया है तो उसका एडॉप्टिव फादर हो जाएगा, और अगर फीमेल ने लिया है तो वो उसके एडॉप्टिव मदर हो जाएगी। तो उसके जितने भी टाई अप है, उसके जितने भी टाई अप उस परिवार से थे जिसमें वो बच्चा था, वो सारे ख़त्म हो जाएंगे और नए परिवार में आकर के जुड़ जाएंगे। अर्थात जिस फादर ने लिया उसका एडॉप्टिव फादर फादर और उसकी वाइफ जो है उसकी एडॉप्टिव मदर होगी। और जो फादर है सपोज करिए उसका कोई ब्रदर है, उसका चाचा होगा या ताऊ होगा। इसी तरह से जो मदर है तो मदर का जो ब्रदर है उसका मामा होगा, और जो मदर है उसके जो फादर है उसके नाना हो गए। तो इस तरह से सारे टाई अब इधर हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं। हाँ, एक जो एक कंडीशंस है, कंडीशंस ये है कि अगर उस परिवार में रहते हुए जिस परिवार से लिया गया है, वो जिन लोगों से, यानी मेल है तो फीमेल से या फीमेल है तो मेल से शादी नहीं कर सकता था, वो आज भी नहीं कर सकता, क्योंकि वो जो इफेक्ट बताया गया है वो इफेक्ट ऐसा है कि ये बायोलॉजिकल है। सपोज करो कि किसी ने एक मेल को लिया है तो वहाँ उस पीछे उसकी एक सिस्टर थी, तो बायोलॉजिकल रिलेशनशिप तो अभी भी है, तो उससे उसकी सिस्टर जो है उससे वो शादी नहीं कर सकता। तो वो क्या सपिंडा रिलेशनशिप में आ जाते हैं। ये जैसे मैंने इसमें हाईलाइट भी किया है ये, तो हिंदू मैरिज एक्ट में जो सपिंडा रिलेशनशिप है वो हर जगह एडोप्टिव जो बच्चा है उस पर भी लागू होगा और सेम ही वो फैमिली की ट्री बनेगी, लीनियर एसेंडेंट्स और लीनियर डिसेंडेंट्स की बनेगी, तो इसलिए उनसे वो शादी नहीं कर सकता। तो ये तो रिलेशनशिप की बात हुई। अब दूसरी बात आती है कि प्रॉपर्टी के संबंध में क्या प्रोविजंस हैं। जो प्रॉपर्टी उस बच्चे में एडॉप्शन से पहले वेस्ट थी वो प्रॉपर्टी उसमें वेस्ट रहेगी, और जो प्रॉपर्टी जिस परिवार में लिया गया है वो एडॉप्ट हुआ है किसी दूसरे व्यक्ति में वेस्टेड थी तो वो उसी में वेस्टेड रहेगी। तो जो बच्चे को लिया गया है, बच्चे में दोनों आगे मेल फीमेल, उसके लेने से किसी तरह की प्रॉपर्टी में जो ऑलरेडी वेस्टेड थी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर कल को सपोज करो इस फैमिली में जिसमें आया है वो कोई पार्टीशंस होता है या प्रॉपर्टी अभी किसी में वेस्ट नहीं हुई है, तो उसका कॉमन इंटरेस्ट होगा, पार्टीशन में उसको आएगी और उसका राइट होगा, और वो सब पर्पज के लिए इस परिवार का बच्चा होगा। तो उसमें कोई भी किसी भी तरह की कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है, कोई भी प्रभाव नहीं है। तो ये प्रॉपर्टी की बात थी। अब बात आती है कि फादर को, जो एडॉप्टिव फादर है उसके क्या राइट्स हो गए प्रॉपर्टी के बारे में। तो सेक्शन 13 कहता है कि जो राइट्स एडॉप्शन से पहले उस फादर को थे वही राइट्स अभी भी उसको रहेंगे और उसमें कोई प्रभाव इसके आने से नहीं पड़ेगा। तो ये सेक्शन 13 और की बात थी। सेक्शन 12 और 13 रिलेटेड टू प्रॉपर्टी, संपत्ति के बारे में बात करते हैं। अब बात ये आती है कि जो रिलेशनशिप मदर के संबंध में है या फादर के संबंध में है तो उनकी भी हम बात कर लेते हैं। सेक्शन 14 सर इस संबंध में बात कहता है कि सपोज करिए कि एक मेल है, उसने एक बच्चे को लिया, वो मेल अगर मैरिड है तो उसकी जो पत्नी है वो उसकी एडॉप्टिव मदर हुई। अगर एक से अधिक पत्नी है तो सीनियर मोस्ट इन मैरिज उसकी एडॉप्टिव मदर है, बाकी उसकी स्टेप मदर हुई। ये सिचुएशंस हुई। एक सिचुएशन ये हो सकती है कि मेल जब वो बच्चे को गोद ले रहा है, या तो वो डिवोर्सी है या वो सिंगल है, और बाद में फिर वो शादी कर लेता है, तो जो उसकी जो पत्नी होगी आएगी वो उस बच्चे की स्टेप मदर होगी, ना कि एडॉप्टिव मदर। अब इसी तरह से फीमेल की ओर से एग्जाम्पल हम ले सकते हैं, जो सेक्शन 14 बताता है कि फीमेल के भी दो स्टेटस हो सकते हैं कि वो अगर सिंगल है और वो शादी कर लेती है बाद में, पहले बच्चे को अडॉप्ट कर लिया, बाद में उसने शादी कर ली, तो वो जो पति होगा वो उसका स्टेप फादर होगा, ना कि उसका एडॉप्टिव फादर होगा। इसी तरह से अगर लेडी डिवोर्सी थी और बाद में वो शादी कर लेती है तो उसमें भी सेम सिचुएशंस होगी, वो उसका स्टेप फादर होगा। ये बात कहते हैं सेक्शन 14। अब आगे बात करते हैं कि जो एक बार एडॉप्शन हो गया तो उसमें क्या वो कैंसिल किया जा सकता है? ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्या जो एडॉप्शन हुआ है उसको कोई कैंसिल कर सकता है? नहीं। सेक्शन 15 इस संबंध में जवाब देता है कि एक बार अगर एडॉप्शन हो गया तो पेरेंट्स के पास में कोई अधिकार नहीं है उसको कैंसिल करने का, और ना ही अब उस बच्चे के पास में कोई राइट है कि वो जिस परिवार से आया है उसमें वापस चला जाए। वो रिनाउंस नहीं कर सकता अपने उस रिलेशनशिप को और उस फैमिली में नहीं लौट सकता। यानी एडॉप्शन वैलिड है तो पीछे जाने का कोई रास्ता नहीं है और एडॉप्शन फाइनल है। कि ये इसलिए रखा गया है, अगर ये ऐसा होता तो बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी होती। तो सेक्शन 15 इस संबंध में बहुत ही क्लियर कहता है कि ये ऐसा नहीं हो सकता। अब आगे चलते हैं कि एडॉप्शन में किसी भी तरह का पेमेंट का कोई प्रोविज़न नहीं है कि कोई धन दिया जाए या कोई इस तरह की कोई चीज़ें दी जाए या रुपया पैसा दिया जाए एडॉप्शंस के बदले। सेक्शन 18 बहुत क्लियर कहता है इस संबंध में कि जो भी एडॉप्शंस होगा उसमें कोई भी किसी भी तरह का मॉनेटरी नॉन मॉनेटरी कोई भी गिविंग और टेकिंग नहीं होगी। अगर इस तरह का हो जाता तो बच्चे बेचे जा सकते थे, इसलिए इस तरह की कोई परंपरा ना पड़े। सेक्शन 17 कहता है कि इस तरह के कोई भी प्रोविजंस लेने और देने का नहीं है, और बल्कि इसको पिनल प्रोविजंस और इसमें दिया है, अगर इस तरह का हुआ तो छः महीने तक की सज़ा हो सकती है और फाइन भी हो सकता है। तो ये थे प्रोविजंस अबाउट द एडॉप्शन जो अपन ने बात की है। अभी एडॉप्शंस का पूरा का पूरा जो चैप्टर है, सेकंड चैप्टर ये कंप्लीट होता है, जिसमें हमने बताया है कि सेक्शन 6 में जो रिक्विजिट कंडीशंस हैं वो क्या-क्या है। फिर हमने बताया कि सेक्शन 7 और 8 में मेल और फीमेल जो एडॉप्शन में लेते हैं उनकी क्या क्वालिफिकेशंस हैं। सेक्शन 9 में बच्चे को देने वाले कौन-कौन हैं। सेक्शन 10 में बच्चे की कैपेबिलिटीज़ क्या है। सेक्शन 11 में जनरल कंडीशंस जो बताई है लेने की वैलिड एडॉप्शंस के, और 12 और 13 में उसके इफ़ेक्ट्स बताए हैं, उसके रिलेशनशिप एंड उसकी प्रॉपर्टीज़ के संबंध में। और 14 बताते हैं कि जो सर्टेन रिलेशनशिप है उस पर क्या प्रभाव पड़ेंगे। 15 बताए हमने कि किस तरह से एक बार वैलिड एडॉप्शंस हो गया तो कैंसिल नहीं किया जा सकता। और 17 कहता है कि कोई पेमेंट का लेन देन नहीं होगा। तो ये था एडॉप्शंस का पूरा का पूरा एक चैप्टर जो हमने यहाँ कंप्लीट किया है। अब बात करते हैं नेक्स्ट चैप्टर की। चलिए, ये maintenance, Hindu adoption and maintenance act में मेंटेनेंस के ऊपर जो पूरा का पूरा एक थर्ड चैप्टर दिया है वो बहुत डिटेल्स में दिया है। पहले हम जनरल प्रोविजंस की बात करते हैं कि किस किस के मेंटेनेंस की बात करते हैं, किस किस के ऊपर मेंटेनेंस देने की है। तो फर्स्ट हम बात करते हैं कि इसमें चार कैटेगरी बताई गई है कि किस किस को मेंटेनेंस मिलेगा।
पहला मिलेगा पत्नी को, दूसरा जो माइनर चिल्ड्रन है उनको, थर्ड है एज पेरेंट्स जो बूढ़े माँ बाप है उनको, और चौथा है कि जो डिपेंडेंट्स है उनको। तो इसमें सेक्शन 18 से लेकर के जो सेक्शन 28 तक बात की गई है वो मेंटेनेंस की बात है। और सेक्शन 19 में ख़ासतौर से वाइफ के लिए बात की गई है। और अब बात आती है कि किस किस से ले सकते हैं। पति से ले सकते हैं, फादर इन लॉ से ले सकते हैं। नेक्स्ट आता है कि जिसके पास में जो डिसीज्ड है, जिसकी मृत्यु हुई है, और जो प्रॉपर्टी जो हेयर्स के पास गई है, उत्तराधिकारी के पास गई है, उनसे मेंटेनेंस लिया जा सकता है। अब वन बाय वन हम बात करते हैं। पहले बात करते हैं हम सेक्शन 19 की, कि वाइफ जो है किस तरह से सेक्शन में जो प्रोविजन दिया है वो क्लेम करेगी। आपने हिंदू मैरिज एक्ट पढ़ा ही है। हिंदू मैरिज एक्ट में डिवोर्स के कुछ ग्राउंड्स दिए हुए हैं, जैसे सेक्सुअल इंटरकोर्स है, या डेजर्शंस है, या क्रुअल्टी है, या कोई डिजीज है, या अनसाउंडनेस ऑफ माइंड है, कुछ ग्राउंड्स दिए हुए हैं। तो इसी तरह से कोई भी Hindu female, Hindu wife claim करेगी मेंटेनेंस का, और हिंदू मेल यानी हस्बैंड अपनी वाइफ को मेंटेनेंस देगा। ये एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन इसमें किया गया है। और वो जो ऐसा मेंटेनेंस है उसके साथ है तो उसको मेंटेन करेगा, और कुछ कंडीशंस हैं, अगर ये फुलफिल होती हैं तो वो अलग रह करके मेंटेनेंस क्लेम करेगी। वो कौन सी सिचुएशंस है, कब वो अलग मेंटेन, अलग रह करके क्लेम करेगी। पहले तो ये है कि अगर उसका हस्बैंड अबंडन कर देता है, उसको छोड़ देता है, डेजर्ट कर देता है बिना उसकी इच्छा के, बिना किसी रीजनेबल कारण के, उसमें कोई डिटेल्स दी हुई है, तो बिना किसी रीजनेबल कॉज के, बिना उसकी इच्छा के डेलिबरेटली उसको इग्नोर करता है, तो ऐसे में पत्नी क्लेम करेगी मेंटेनेंस का, तो उसको देना होगा। दूसरी कंडीशंस है कि अगर वो क्रुअल्टी करता है पत्नी के साथ में, उसको परेशान करता है, और क्रुअल्टी के लिए एक फिजिकल क्रुअल्टी नहीं है, फिजिकल वायलेंस नहीं है, बल्कि ये मेंटल भी हो सकती है, इमोशनल भी हो सकती है। तो ऐसी सूरत में वाइफ अलग रह करके क्लेम कर सकती है मेंटेनेंस का। थर्ड आता है कि अगर हस्बैंड कुछ इनक्यूरेबल डिजीज से जो कंटेजियस है उससे सफ़र कर रहा हो, तो ऐसे में भी वो ज़रूरी नहीं कि उसके साथ रहे और वाइफ अलग रह करके मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है। नेक्स्ट आता है कि अगर हस्बैंड किसी दूसरी वाइफ को रखता हो अपने घर में या किसी और मिस्ट्रेस के साथ में, रखेल के साथ रहता हो, तो उसमें भी वो क्लेम कर सकती है कि मैं तो उसके साथ नहीं रहूँगी। या फिर वो धर्म परिवर्तन कर लेता है, वो हिंदू नहीं रहता, तो उसमें भी वो क्लेम कर सकती है। एक ऐसा ग्राउंड जो इनमें नहीं बताया गया हो, बल्कि एक परफेक्ट ग्राउंड है जो जिसको कोर्ट मानता है कि भाई ये एक सही ग्राउंड है कि वो अलग रह सकती है, उसका एक रीजन्स है, आ, उसका पति के साथ रहना उसके लिए अब सेफ नहीं है, तो वो भी एक ग्राउंड है उसका रह करके, अलग रह करके क्लेम कर लेना। तो ये बात थी कि वो कब कब एंटाइटल है उसके लिए। तो इसमें ये भी बताया गया है सेक्शन 18 में कि कब उसको नहीं मिलेगा। अगर वाइफ अडल्टरी में रह रही है, उसके किसी के साथ में इलिसिट रिलेशनशिप है, तो वो क्लेम नहीं कर सकती, करेगी तो उसको नहीं मिलेगा। या फिर वो हिंदू नहीं रही है, कन्वर्ट होगी दूसरे उसमें, तो तब भी उसको नहीं मिलेगा। और अगर वो डिवोर्सी है लेकिन वो रीमैरिज कर लेती है तो भी उसको नहीं मिलेगा। तो ये कुछ कंडीशंस है जिसमें उसको नहीं मिलेगा। तो वाइफ के लिए जो हमने बात की है, ये सेक्शन 18 इस संबंध में बात करता है। अब सेक्शन 19 जो कह रहा है कि कब एक लेडी अपने फादर इन लॉ से मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है, यानी अपने ससुर से। तो उसमें कुछ ग्राउंड्स इसमें दिए हुए हैं कि उसके पास में कोई रिसोर्सेज नहीं हो तब, और रिसोर्सेज में भी उसके पास जो प्रॉपर्टी है उससे अपने आप को सस्टेन नहीं कर सकती है। इसी के साथ साथ उसका जो हस्बैंड था उसकी प्रॉपर्टी से भी वो अपने को सस्टेन नहीं कर सकती, या और कोई ऐसी प्रॉपर्टी उसके पास आई है उससे भी वो सस्टेन नहीं कर सकती है। तो ऐसी सिचुएशंस में उसको आ, इसके अलावा जो उसके अपने फादर हैं, मदर हैं, उनसे भी अगर उसको कोई हेल्प नहीं मिल रही है तो वो अपने फादर इन लॉ से क्लेम कर सकती है। अब आगे बात करते हैं चिल्ड्रन और एज पेरेंट्स की। सेक्शन 20 कहता है कि कब चिल्ड्रन और एज पेरेंट्स क्लेम कर सकते हैं और क्या उसका प्रोसीजर्स है। जब तक बच्चे माइनर हैं तो अपने पेरेंट्स से क्लेम कर सकते हैं वो मेंटेनेंस का। जो डॉटर है वो अगर मेजर भी है लेकिन वो सस्टेन नहीं कर पा रही अपने आप को, तो भी वो क्लेम करेगी। अच्छा, इसमें जो बच्चे की बात आती है वो लेजिटिमेट और इलेजिटिमेट सभी तरह के बच्चे आ जाते हैं। और इसी तरह से जो एज पेरेंट्स हैं वो भी क्लेम करेंगे, उनको भी मेंटेनेंस देना होगा। तो ये प्रोविजंस इसमें दिए हैं कि कब वो क्लेम कर सकते हैं। अब आगे बात करते हैं हम सेक्शन 21 और 22 की। सेक्शन 21 और 22 जो कहते हैं वो डिपेंडेंट्स की बात कहते हैं कि कौन-कौन व्यक्ति डिपेंडेंट है और कब कब उनको मेंटेनेंस दिया जा सकता है, क्या-क्या उसमें सिचुएशंस हैं और उस सिचुएशंस में कोर्ट क्या देखता है उनको मेंटेनेंस देने के लिए। अब बात, सबसे पहले बात करेंगे कि जो डिपेंडेंट्स हैं उसकी एक लिस्ट दी है 21 में। ये यानी जिस व्यक्ति की डेथ हुई है उसकी डिपेंडेंट है ये फादर, मदर, वीडो जिसने शादी नहीं की है, उसका माइनर सन या ग्रैंडसन, उसका पोता, ग्रेट ग्रैंडसन, इसी तरह से उसकी अनमैरिड डॉटर, पोती और उसकी परपोती, ये सब इसमें आ जाते हैं। और जो विडो डॉटर है वो जैसे अपने आप को मेंटेन नहीं कर सकती, तो ये इसमें दिए हुए जो डिपेंडेंट की श्रेणी में आते हैं। अब इसका ये मतलब है जैसे माइनर सन है तो माइनर सन का तो देना ही है, और उसका जो ग्रैंडसन है, तो इसका ये मतलब हुआ कि वो जो ग्रैंडसन है उसका फादर नहीं होना चाहिए, फिर उसकी भी डेथ होनी चाहिए, तभी तो वो उसको देगा। अगर कोई भी उस बीच में आता है, खुद का फादर है, खुद की मदर है, तो फिर कोई ड्यूटी नहीं है उसमें। तो जो सेक्शन 22 कहता है कि कौन डिपेंडेंट को देगा, कौन देगा, हेयर्स देंगे, वो हेयर्स देंगे जिनके पास में मृतक की संपत्ति गई होती है। तो सेक्शन 22 इस संबंध में बात कहता है कि जो भी शेयर्स इनहेरिटेंस में मिला है हेयर्स को, तो वो सारे के सारे एक प्रोपोर्शंस में, एक रेशो में जो डिपेंडेंट है, जो अभी हमने 21 में बताए हैं, उनको, उनका भरण पोषण के लिए इंतजाम करेंगे। तो ये एक बहुत अच्छे से एक सैल्यूटरी प्रोविजंस बनाए गए हैं कि कोई भी व्यक्ति ऐसा ना रहे जिसका अच्छे से भरण पोषण न हो। अब आगे बात करते हैं कि इसकी अमाउंट क्या होगी मेंटेनेंस की। जब मेंटेनेंस की बात करते हैं कि अमाउंट क्या होगी, क्या-क्या चीज़ें देखी जाएंगी, तो सेक्शन 23 इस संबंध में बात कहता है कि जो स्टेटस है पार्टीज का, उनकी क्या पोजीशंस हैं, वो सब देखा जाएगा, कहाँ तक दिया जा सकता है, उसकी क्या लिमिट्स होगी, वो जो अलग रह रहे हैं क्या उनका रहना जस्टिफाइड है नहीं है, जो क्लेम दिया जा रहा है, जो मेंटेनेंस दिया जा रहा है, वो जो इनकम आती है उसके सोर्सेज क्या हैं और वो कितनी इनकम आ रही है, वो सब उसमें देखा जाएगा और कितने लोगों को मेंटेनेंस दिया जा रहा है। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मेंटेनेंस बांधा जाता है। अब सेक्शन 25 कहता है कि जो मेंटेनेंस प्रॉपर्टी में से दिया जाता है, जो हेयर्स देते हैं, जो प्रॉपर्टी आई है उसमें उस पे के, के ऊपर अगर कोई पहले से कोई डेट है, कोई ऋण है, तो पहले वो चुकाया जाएगा, उसके बाद ही ये प्रॉपर्टी जो बची है उसको मेंटेनेंस के काम आएगी, इसलिए ये ज़रूरी होता है। तो ये कुछ प्रोविजंस हैं जो मेंटेनेंस के संबंध में बताए गए हैं और इन प्रोविजंस पर जब हमने आपको अभी डिटेल्स में जो बातें की हैं वो बहुत इम्पोर्टेंट है और इसके आधार पर ही मेंटेनेंस होगा। एक इसमें ये भी है कि अगर जिसको मेंटेन किया जा रहा है अगर वो हिंदू नहीं रहा है तो फिर उसको मेंटेनेंस नहीं दिया जाएगा। ये जितने भी प्रोविजंस हैं 18 से लेकर के 28 तक ये मेंटेनेंस के संबंध में है और एक्ट में बहुत डिटेल्स में दिया है क्या क्या प्रोविजंस हैं, किस किस को दिया जा सकता है, किस किस की लायबिलिटी है देने की और किस तरह से मेंटेनेंस कितनी अमाउंट होगी, ये सब इसमें विस्तार से बताया गया है। अब ये हमारा मेंटेनेंस का जो चैप्टर है ये भी कंप्लीट होता है। तो अभी हमने पूरी डिटेल्स में इस लेक्चर में हमने बताया है कि Hindu adoptions and maintenance act में क्या-क्या चीज़ें आती हैं और जो जो इम्पोर्टेंट है वो सब आपसे हमने शेयर किया है। अब और इसमें कुछ शेष नहीं रहता है बताने के लिए, और थैंक यू वेरी मच।